Hello guys, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल sociologyclasses में। तो गाइस, आज की जो वीडियो होने जा रही है वो है इंडियन सोशियोलॉजिस्ट जो अपने UGC NET syllabus में है, उनमें से जो इंडियन सोशियोलॉजिस्ट हैं उनमें से एक g s Ghurye की। तो g s Ghurye की बायोग्राफी और उनका जो contribution है टूवर्ड Indian Sociology, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। गाइस, वीडियो बहुत आ, मैं इस वीडियो को दो पार्ट में डिवाइड करूंगा क्योंकि ये ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो g s Ghurye का जो पूरा नाम है वो है गोविंद सदाशिव Ghurye, और इनकी जो contribution है, उनकी जो बायोग्राफी है, उनके बारे में हम आज डिस्कस करते हैं। तो गोविंद सदाशिव Ghurye है जो उनका बर्थ हुआ है वो है 12 दिसंबर अठारह सौ तिरानवे में, यानी कि 12 दिसंबर 1893, जो मालवन एक टाउन है महाराष्ट्र के नज़दीक, वहाँ पे इनका जन्म हुआ, वहाँ पे ये पैदा हुए। और बाई प्रोफेशन जो है ये प्रोफेसर रह चुके हैं SOCIOLOGY के, ठीक है। तो इनकी जो स्कूलिंग है वो दो स्कूलों में, यानी कि दो अलग-अलग स्कूलों और अलग-अलग स्टेट्स में से हुई है। तो जो हा, हाफ स्कूलिंग हुई है वो Aryan education society high school है जो गुड़गांव मुंबई में, वहाँ से हुई है। जो बाकी की स्कूलिंग है वो हुई है बहादुर खान जी हाई स्कूल जो कि जूनागढ़ गुजरात में है, उन वहाँ से इनकी जो स्कूलिंग हुई है। तो अगर बात करें हम इनकी जो ग्रेजुएशन और मास्टर्स है, इन्होंने ग्रेजुएशन और मास्टर की है संस्कृत में, अल्पाइन स्टोन कॉलेज है जो मुंबई में, वहाँ से इन्होंने अपनी जो ग्रेजुएशन और मास्टर्स किया है संस्कृत में। तो इन्होंने अपने टाइम में स्कूलिंग, ग्रेजुएशन और जो मास्टर है वहाँ उस टाइम में उन्होंने कुछ प्राइज़ भी लिए हैं। बहुदेजी प्राइज़ है जो इन्होंने बैचलर के टाइम में लिया, ग्रेजुएशन के टाइम में लिया। और सेकंड जो प्राइज़ मिला है इनको चांसलर गोल्ड मेडल, जो कि मास्टर डिग्री करते हुए इनको ये प्राइज़ मिला है। अगर बात करें इन्होंने शिप ली, उन्होंने स्कॉलरशिप के बेस पे इन्होंने इंग्लैंड वहाँ पे पीएचडी करने के लिए, जो कि 1922 यानी कि 1922 में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है, वहाँ से पीएचडी करने के लिए इंग्लैंड गए हैं। इनको फोर्स किया था डब्ल्यू एच आर रिवर्स जो यहाँ पे थे उस टाइम, उन्होंने फोर्स किया इनको क्योंकि ये बहुत ही स्टार्टिंग से इंटेलिजेंट थे, उनके उन्होंने फोर्स किया कि वहाँ पे आप जाओ, ये स्कॉलरशिप के बेस पे स्कॉलरशिप इनको मिली और स्कॉलरशिप के बेस पे ये मूव हो गए कहाँ पे, इंग्लैंड में पीएचडी करने के लिए, किन की गाइडलाइंस के बेसिस पे, डब्ल्यू एच आर रिवर की बेसिस पे। यही वहाँ पे इनके गाइड भी रहे हैं पीएचडी के टाइम में। लेकिन और इनका जो Ghurye हैं वो बहुत ही इन्फ्लुएंस थे, बहुत ही मतलब उनको मानते थे, उनकी जो आइडियोलॉजी थी डब्ल्यू एच आर रिवर की, तो उनकी आइडियोलॉजी है जो उनको बहुत ही इम्प्रेस थे, उससे मानते थे और इसलिए उन्होंने जो पीएचडी के गाइड भी वही रहे हैं। लेकिन कुछ टाइम में उनका देहांत हो गया, उनकी डेथ हो गया 1922 में। और जो उनका थीसिस की उन्होंने जो कंप्लीट की है वो की है ए सी हाडून, जो कि एक ख़ुद भी एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे और सीनियर थे डब्ल्यू एच आर रिवर्स के। उनके साय तले, उनके अंडर इन्होंने जो पीएचडी की जो थीसिस थी वो कंप्लीट की है। तो तो इनको रिस्पेक्टेबल अकॉर्डिंग टू एम एन Srinivas ये सभी बोला कि डॉइन ऑफ Indian Sociology और he was a giant according to M N Srinivas.
इनके जो
उन्होंने इसलिए कहा कि क्योंकि ये इन्होंने ये सबसे पहले जो इंडियन सोशोलॉजिस्ट थे जिन्होंने इंक्वायरी है, इनका जो स्टडी है, जो इनकी राइटिंग है, वो तीन एस्पेक्ट्स पे हम इसको डिस्कस करेंगे। तो पहला क्या है कि his own role is promoting sociology as a subject. इससे पहले क्या कि जो उन्होंने वर्क किया SOCIOLOGY एज ए सब्जेक्ट उन्होंने स्टार्ट किया। इससे पहले SOCIOLOGY को एज ए सब्जेक्ट नहीं मानते थे, इनको आ, दूसरी दूसरी जो सोशल साइंस है उनका सब पार्ट मानते थे। लेकिन g s Ghurye हैं जो उन्होंने इसको प्रमोट करने के लिए एज ए सब्जेक्ट एक अपना अलग इनका फील्ड बनाया, subject subject sociology as a subject start किया। उन्होंने कोई थर्टी टू बुक्स लिखी थी और जो न्यू थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव है उसको बढ़ाने के लिए, उसके ऊपर वर्क करने के लिए दूसरे जो न्यू कमर्स हैं, जो न्यू सोशोलॉजिस्ट हैं, उनके लिए एक न्यू थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव बनाया। रिसर्च है जो डाइवर्स टॉपिक पे करने के लिए उनको वर्क किया और वो एक बहुत ही माने हुए नेशनलिस्ट थे। नेशन की बात आती है तो सबसे पहले आगे आते थे। तो उन्होंने पहला जो एस्पेक्ट है उनका जिनके ऊपर क्वेरी की कि उन्होंने SOCIOLOGY को एज ए सब्जेक्ट लिया। सेकंड क्या है कि इंस्टीट्यूशन बिल्डर, उन्होंने जो SOCIOLOGY सब्जेक्ट है, जो डिपार्टमेंट है इंडियन सोशल जो बॉम्बे यूनिवर्सिटी में सबसे पहले उन्होंने ही स्टार्ट किया, SOCIOLOGY डिपार्टमेंट वहाँ पे स्टार्ट करवाया। क्योंकि उससे पहले SOCIOLOGY डिपार्टमेंट जैसे पॉलिटिकल साइंस हो गया, एजुकेशन हो गया, बाकी जो भी डिपार्टमेंट केमिस्ट्री, बायो, ये वो से ही इन्होंने SOCIOLOGY डिपार्टमेंट जो है बॉम्बे यूनिवर्सिटी में सबसे पहले स्टार्ट करवाया। ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि जो SOCIOLOGY है डिपार्टमेंट कहाँ पे कौन सी यूनिवर्सिटी में स्टार्ट हुआ और किसने स्टार्ट करवाया। तो बॉम्बे यूनिवर्सिटी में किसने स्टार्ट करवाया? g s Ghurye ने। उससे पहले ये SOCIOLOGY डिपार्टमेंट था ही नहीं। और इंडियन सोशियोलॉजिकल सोसाइटी 1952 ये इनकी एक वर्क था। और जो इसका माउथ पीस है, इनका माउथ पीस है सोशियोलॉजिकल बुलेटिन, ठीक है, ये सबसे उनका माना हुआ राइटिंग है, इनका माना हुआ वर्क है। और थर्ड क्या है कि बैच ऑफ सोशोलॉजिस्ट ही मेंटर। जो आज हम बात करते हैं M N Srinivas, indianthinker's की जब भी बात आती है indianthinker's की, खास करके सोशोलॉजिस्ट की, जैसे एम एन श्रीनिवास है, Irawati Karve, A R Desai, K M Kapadia, I P Desai, M S A Rao, ये सभी इनके स्टूडेंट्स रह चुके हैं। जो g s Ghurye हैं इनका टीचर थे। और ये जो बाकी के ये जो आज के माने हुए इन्होंने बहुत ही अपनी जो रेपुटेटेड अच्छी अच्छी जो पोस्ट संभाल के रखी हुई हैं, जो अच्छी अच्छी पोस्ट पे वर्क कर रहे हैं, इरावती कर्वे हो गया, एम एन श्रीनिवास, इसको हम मान बहुत ही अच्छे से इंडियन सोशोलॉजिस्ट में मानते हैं और पढ़ते हैं। तो ये जो सभी इनका जो आ, का जो स्टूडेंट्स रह चुके हैं। तो इन्होंने तीन एस्पेक्ट्स पे हमने इस पर बात की। तो इन्होंने जो थीसिस थी उनका जो टॉपिक था, टॉपिक क्या था, caste and race in India, ठीक है। उनका जो थीसिस था पीएचडी का, उसमें ये जो टॉपिक था इनका थीसिस का, caste and race in India, include religion को इंक्लूड नहीं किया, तो उसको बाद में उसके ऊपर वर्क किया। उनकी हमेशा कोशिश थी कि जो इंडियन सोसाइटी है वो बहुत ही, इनमें बहुत सारे कल्चर्स हैं, बहुत सारे रिलीजन्स हैं, इनको स्टडी करने के लिए उनका हमेशा से फोकस रहा है। Ghurye हमेशा चाहते थे कि जो आज के जो इतना सोसाइटी है, जो आज की सोसाइटी है, उन्होंने बहुत सारे जो ईयर्स हैं, बहुत सारी सेंचुरीज हैं पास करते हुए जो आए हैं, अभी तक पहुँचे हैं, उनको एक्सप्लोर करने के लिए जो इस लेवल तक पहुँचे हैं उनको स्टडी करने की हमेशा उनको भूख रही है। हमेशा उन्होंने ये कोशिश की है जो कि कल्चर है जो यहाँ तक पहुँचा है, इसमें चेंजिंग क्या आई है, इतने बड़े प्रोसेस हुआ है जो मतलब अभी तक इतना लंबा प्रोसेस चला है, इसमें क्या क्या चेंजिंग आई है, क्या क्या चेंजिंग हुई है, उसको जो जो Ghurye की राइटिंग है उसमें हम उसको देखते हैं और उसको हमेशा उन्होंने डिस्कस करने की कोशिश की है, ठीक है। जो g s Ghurye की जो अप्रोच है वो दूसरे जो इंडोलॉजिकल अप्रोच है उनसे डिफरेंट है। उनका क्या क्या रीजंस है, क्यों उनकी अप्रोच दूसरों से अलग है, उसका फर्स्ट जो रीज़न है, एक तो संस्कृत और वर्नाक्यूलर पे वो बहुत ही मानते थे, ठीक है, उनको उन्होंने स्टडी किया और जो इंडियन सोसाइटी और कल्चर है उसको एक्सप्लोर करने के लिए उन्होंने संस्कृत की जो टेक्स्ट है उनके कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने देखा इंडियन सोसाइटी को और कल्चर को। और जो कोट्स थे वेदास के, शास्त्राज, एपिक्स, जो काली कालिदास की जो पोइट्री है उनको जो उनका वर्क है उनके बिहाफ पे उन्होंने इंडियन सोसाइटी और कल्चर को उन, उस कॉन्टेक्स्ट में देखा। और बाकी जो वर्नाक्यूलर लिटरेचर है जैसे बंकिम चंद्र चटर्जी की लिटरेचर है जो, और बाकी मराठी वर्क्स है, उनके बिहाफ पे उन्होंने अपने जो SOCIOLOGY है उसको उस कॉन्टेक्स्ट में देखने की कोशिश की है। उसके बिहाफ पे उनको मद्देनज़र रखते हुए तो इंडियन सोसाइटी और कल्चर है उसको उन्होंने एक्सप्लेन कराया। दूसरा रीज़न क्या है कि उनका जो अप्रोच है वो दूसरे इंडोलॉजिकल अप्रोच से डिफरेंट क्यों है, क्योंकि वो डिफ्यूजनिस्ट मेथड है उसको अप्लाई किया, क्योंकि आ, वो स्टूडेंट रह चुके हैं किसके, डब्ल्यू एच आर रिवर के, और उन काफ़ी इन्फ्लुएंस भी थे, तो डब्ल्यू एच आर रिवर का जो मेथड्स था यूज़ करने का वो डिफ्यूजनिस्ट मेथड था, इसलिए उन्होंने भी डिफ्यूजनिस्ट मेथड है वो यूज़ किया इंडियन स्टडी को, कास्ट को और कल्चर को अंडरस्टैंड करने के लिए। तो Ghurye जब स्टार्टिंग में उन्होंने इन्फ्लुएंस थे रिलीजन ऑफ डिफ्यूजन अप्रोच जो ब्रिटिश सोशल एंथ्रोपोलॉजिस्ट यूज़ कर रहे थे उस पर काफ़ी इन्फ्लुएंस थे और उन्होंने स्टार्टिंग में वो यूज़ किया, लेकिन बाद में उन्होंने स्विच कर दिया, उन्होंने चेंज कर दिया स्टडीज़ करने के लिए from Indological and anthropological perspective. जो इंडियन पेरस्पेक्टिव और इंडियन सोसाइटी है उसको इंडोलॉजिकल अप्रोच, मतलब कि उन्होंने इंडिया में अपनी ही अप्रोच जो स्टडी वो है जो यूज़ की इंडियन सोसाइटी और कल्चर को अंडरस्टैंड करने के लिए। इसलिए उनकी जो पेरस्पेक्टिव है, अप्रोच है, जो उनका सोचने का तरीका, वर्क करने का तरीका दूसरे जो इंडोलॉजिकल अप्रोचेज़ हैं उनसे डिफरेंट था। तो अगर हम बात करें इनके मेथड्स की, मेथड उनके प्लूरल रहे हैं, मतलब कि थ्योरीज पे वो ज़्यादा निर्भर नहीं रहे हैं। उन्होंने हमेशा काम किया तो एक्सपेरिमेंटल काम किया, खुद फील्ड में जाके वर्क करते थे, ना कि जो डाटा कलेक्शन या जो भी मेथड्स थे वो जो बुक्स में लिखे हुए थे उनके बेस पे वो वर्क नहीं करते थे। वो हमेशा क्या करते थे कि फील्ड वर्क करते थे, खुद जाके पर्सनली जाके वो फील्ड में सर्वे करते थे, मेथड्स जो यूज़ करते थे खुद इंटरव्यू लेना, उसके बाद सैम्पलिंग इकट्ठा करना, वो खुद करते थे, ठीक है। तो वो ज़्यादा निर्भर नहीं थे किस पे, थ्योरेटिकल वर्क पे, जो किताबों में या बुक्स में लिखे होते थे मेथड्स। और वो हमेशा बिलीव करते थे, जैसे कि मैंने कहा कि प्रैक्टिस करने में, ठीक है, खुद इनकरेज करते थे अपने जो स्टूडेंट्स थे उनको भी, क्या बोलते थे कि जो भी ठीक लगता हो अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, जो भी ठीक लग रहा है वही चीज़ आप जो है अपने मेथडोलॉजी में इस्तेमाल करो और एग्जैक्ट और करेक्ट जो है वो डाटा कलेक्ट करो। ये नहीं कि जो वर्क बुक्स में लिखा हुआ था उसके बेसिस पे आप वर्क करते रहो, लेकिन उनका हमेशा फोकस था कि प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिकल होना चाहिए, फील्ड वर्क होना चाहिए, उसके बेस पे जो रिज़ल्ट है वो एक्यूरेट आता है, ठीक है। एग्जांपल्स इसकी क्या है, उन्होंने क्या कहाँ कहाँ पे ये फील्ड वर्क किया, जैसे sex habits of the middle class people in Bombay, ये जो एक इन्होंने स्टडी किया, सर्वे किया था, इसके बेस पे इन्होंने फील्ड स्टडी खुद जाके इस चीज़ पे स्टडी की। और महादेव कॉलेज जो है ये एक कास्ट ट्राइब्स है, उनमें खुद इन्होंने जाके पर्सनली फील्ड वर्क किया, खुद फील्ड में गए, खुद जाके सोसाइटी में उन लोगों से डिस्कस किया, उनका रीजंस को जानने की कोशिश की। तो ये इनका क्या था, फील्ड सर्वे था। इनके कुछ एग्जांपल्स हैं कि वो ज़्यादा प्रैक्टिस पे और प्रैक्टिकल पे बिलीव करते थे। सेकंड क्या है कि हिस्टोरिकल और कंपैरेटिव मेथड्स है जो which has been use by his students also. उन्होंने हमेशा स्टूडेंट्स को भी यही कहा कि आप जो थ्योरी है उस पर ज़्यादा डिपेंड ना रहो, बल्कि फील्ड वर्क करने की कोशिश करो, और उनके स्टूडेंट्स ने भी वैसे ही इस्तेमाल किया। सेकंड जो मेथड्स है उसका थ्योरेटिकल थ्योरेटिकल प्लूरलिज्म, इंडक्टिव भी रहा और डिडक्टिव भी रहा। उनका जो मेथड्स थे थ्योरेटिकल वो इंडक्टिव भी उन वो उन्होंने इंडक्टिव भी कवर किया और डिडक्टिव के बिहाफ पे भी माइंड में रख के काम किया। Basically interested in inductive empirical exercise. Inductive क्या हुआ, कोई छोटे सा पॉइंट लेके उसके ऊपर डिफाइन करना। इंडक्टिव हो गया कोई एक पॉइंट से स्टार्ट करना, बाकी चीज़ को जानने की कोशिश करना, कॉन्टेक्स्ट में रेफरेंस रख के, के स्टार्टिंग पॉइंट से। तो जो डिडक्टिव हुआ, डिडक्टिव हुआ वास्ट, बड़े से छोटे हुआ डिडक्टिव, मतलब बड़ा चीज़ कवर करना, उसको फिर आहिस्ता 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 आके एग्जैक्ट एक पॉइंट पे पहुंचना, ठीक है। तो उस उनका क्या था, उनका जो ज़्यादा फोकस था वो था इंडक्टिव, मतलब छोटे से बड़ा, पहले कोई एक चीज़ पकड़नी, उसको डिफाइन करते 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 एक पूरा कंसेप्ट जो उसके इर्द गिर्द जो भी रिलेट था उसके ऊपर डिस्कस करना। His theoretical position broad on laissez faire, ठीक है, उनका ये जैसे कि इंडक्टिव में वर्क करते थे। Ghurye flexibility approach was born of faith in intellectual freedoms which is reflected in the diverse theoretical and methodological approach. जो उनकी फ्लेक्सिबिलिटी थी वो किस पे ज़्यादा निर्भर थी, उनके फ्रीडम पे, मतलब कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए सर्वे करने में, वर्क करने में, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा डाइवर्स करने का हमेशा उनका जो क्या था डाइवर्सिटीज़ थी, डाइवर्स जो अलग अलग टॉपिक्स हैं, अलग अलग कॉन्टेक्स्ट हैं, अलग अलग कॉन्टेक्स्ट पॉइंट ऑफ व्यू से वो डिस्कस करते थे, जो उनका मेथडोलॉजिकल अप्रोच थे। एग्जांपल्स क्या है इसकी, even when he conducted survey type research he vandalize into generalize on the basis of scarcity information and unrepresentative evidence. ये नहीं है कि हमने सेलेक्ट करके रखा हुआ सैंपल और उनमें से सैंपल लेना, अन आ, क्या करते थे, अनरिप्रेजेंटेटिव एविडेंस, कोई भी किसी भी तरह से रैंडम ले लेते थे, किसी भी जाके, जैसे कि social tension in India, social tension in India में क्या करते थे वो किसी को भी रैंडम ले, किसी भी रिलीजन जो टेंशन्स रहती हैं इंडिया में, जैसे अगर हम रिलीजन के बेसिस पे ले लें, कॉस्ट के बेसिस पे ले लें, स्टेट्स के बेसिस पे ले लें, डिस्प्यूट्स रहते हैं, तो उन वो हमेशा उनका फोकस रहता था कि ख़ुद फील्ड में जाके और विदाउट टेंशन और किसी को भी ये नहीं कि किसी को फोकस करना नहीं, रैंडमली जाके वो एविडेंस लेते थे, वहाँ से पूछते थे, रीजंस पूछते थे, उनका मैथ जो कॉज पूछते थे। तो ये क्या है कि एक एग्जांपल है कि जो वो सर्वे करते थे रिसर्च के बेसिस पे जाके फील्ड में जाके वो वो करते थे। तो उनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं जो कि मैं यहाँ पे स्क्रीन पे हैं, तो ये डिस्कस करते हैं। Caste and race in India जो 1932 में भी है और दोबारा से पब्लिश की गई 1969 में। कल्चर एंड सोसाइटी 1947, ये वर्क्स हैं, उनकी बुक्स हैं, तो ये भी इम्पॉर्टेंट है एमसीक्यू के लिए जो आते हैं कभी-कभी क्वेश्चंस। तो इंडियन साधु, इंडियन साधु किसने, ये भी क्वेश्चन है कि इंडियन साधु जो वर्क है वो किसका है, g s Ghurye का, कब दिया था, 1953 में। ऐसे है भरतनाट्यम एंड इट्स कॉस्ट्यूम, उसके बाद family and kin in Indo European culture, ये भी इनका वर्क है। सिटीज़ एंड सिविलाइजेशंस, ऐसे गॉड्स एंड मैन, ऐसे करके ये एस टी, एस टी का भी आता है कि ये किसने लिखी है, किसकी बुक है, तो ये है g s Ghurye की। Religious consciousness, Indian costume, social tension in India, I and other explorations, wider India, उसके बाद इंडियन एक्कल्चरेशंस, उसके बाद वैदिक इंडिया और bringing cauldrons of the north east India, ये इनके कुछ वर्क्स हैं। गाइस वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और जो इसका सेकंड पार्ट है वो भी मैं जल्दी लेके आऊँगा। प्लीज़ मुझे आ, बताना कि वीडियो कैसी लगी, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैं सेकंड पार्ट बहुत जल्द लेके आऊँगा। तब तक अपने आप को सेफ रखिए और नेक्स्ट जो आने वाले एग्ज़ाम्स हैं उसकी तैयारी कीजिए।